नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Banker's Hub यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। दोस्तों ये जो सीरीज है, अभी तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप इस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं तो puzzle और सिटिंग अरेंजमेंट से डर तो बिल्कुल खत्म होने वाला है आने वाले समय में। तो बस इस सीरीज को शेयर करिए दोस्तों के साथ अपने, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जिनसे puzzle नहीं बनता, रीजनिंग में दिक्कत आती है, रिकमेंड कर दीजिएगा थोड़ा सा। और Unacademy का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जो भी नए स्टूडेंट्स हैं Unacademy का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। AL10 ये अनलॉक कोड है, इससे आप सारी की सारी फ्री क्लासेस, टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ आप देख सकते हैं। और अगर आप पूरा कंप्लीट पेड बैच अगर लेना चाहते हैं Unacademy प्लस पर, प्रो लेवल का पूरा अगर आप सीखना चाहते हैं, मेंस वगैरह के लिए कंप्लीट गाइडेंस लेना चाहते हैं, तो आप AL10 code use करके डिस्काउंट भी ले सकते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन है, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं। आप सबसे पहले तो वीडियो को पॉज कर लीजिए। पॉज करने के बाद आपसे जितना भी समय लगता है, 3 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट, जितना भी आपको टाइम लगता है उतना समय लीजिए। पहले खुद ट्राई कीजिए। खुद से ट्राई नहीं करोगे तो puzzle जल्दी सीख नहीं पाओगे। तो पहले खुद से ट्राई कीजिए, फिर मैं आप लोगों को तरीका बताऊंगा कि कैसे इसको सॉल्व करना चाहिए था। चलिए, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने आराम से समय लिया होगा, 8-10 मिनट 15 मिनट का ट्राई किया होगा अगर आप एक बिगिनर हैं तो, और अगर आप एक प्रो हैं तो 2 मिनट 3 मिनट में बन गया होगा। तो स्टार्ट करते हैं इसको, देखते हैं दोस्तों कि कैसे इसको बनाना था। 8 people P Q R S T U V and W were born on the same date and month of the different year. सबसे पहले कभी भी ईयर, ईयर वाला क्वेश्चन आएगा तो पहले आपको पूरा आखिरी तक पढ़ना है यहां तक, ठीक है, ऐसी चालू नहीं हो जाना है यहां से लिखना। तो अब देखो यहां पर क्या बोला है, different, uh, on the same date and month of different year, सब ईयर के नाम दिए हैं, but not necessarily in the same order. The calculation of their age is based on the current year 2020। आपको जो भी बन, मतलब जितने भी, अ, बंदे दिए हुए हैं, इन सब की एज जो है वो 2020 के हिसाब से निकालनी है। अब यहां पर मैं आपको ट्रिक सिखाता हूं। सबसे पहले क्या करना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में इनको लिख लो पूरी की पूरी, जितने भी आपको ईयर दिख रहे हैं, 1947, फिर 1951, 1955, 1958, 1963, 1965, 1971, 1980। तो ये आपके पूरे 8 साल हो गए। अब पहले पार्टीशन कर लेते हैं।
अब देखिए दोस्तों यहां पर क्या करना है, एज जो निकालनी है आपको क्या बोला था, 2020 के हिसाब से निकालनी है। तो सब एज कैलकुलेट करोगे बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, तो एक तरीका बताता हूं आपको, आप आखिरी वाले का एज को कैलकुलेट कर लो। 1980 में जो बॉर्न हुआ है 2020 में उसकी एज कितनी होगी, 40 साल। 2080 से 2000 तक हो गया 20, फिर 2000 से 2020 तक हो गया फिर 20, यानी 20 20 40 साल, तो 40 साल इसकी एज आ गई, ठीक है। अब क्या करना है, आप यहां पर देखो ये 1980 से ये कितना कम है, 1971, ये 9 कम दिख रहा है, 9, ये 9 कम दिख रहा है, तो यहां पर 9 बढ़ा दो, 49 कर दो इसको। 71 से 65 टोटल कितना कम दिख रहा है आपको, 6 कम दिख रहा है, इसमें 6 बढ़ा दो, यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका 55। 65 से ये 2 कम दिख रहा है, 2, तो यहां पर 2 बढ़ा दो, 57। 63 से ये 5 कम दिख रहा है, तो यहां पर 5 बढ़ा दो, 62। 58 से ये 3 कम दिख रहा है, तो 3 बढ़ा दो, 65। 55 से ये 4 कम दिख रहा है, तो यहां 4 बढ़ा दो, 69। 51 से फिर 4 कम दिख रहा है, तो 4 बढ़ा दो, 73। उम्मीद करता हूं ये ट्रिक समझ में आई होगी। अगर नहीं आई है कोई दिक्कत नहीं, पीछे करो वीडियो को थोड़ा सा, फिर से देखो कि मैंने क्या बताया और कैसे एज निकालनी है, ठीक है। बार बार देखो, जब तक ना समझ में आए तब तक देखो, ये बहुत बढ़िया ट्रिक है। कभी भी ईयर वाला क्वेश्चन आएगा, आप विद इन सेकेंड्स आप ये सबकी एज निकाल सकते हो, ठीक है। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन आपका अच्छा होना चाहिए, प्लस माइनस वाला। अब यहां पर देखिए दोस्तों, आप लोगों को आगे क्या बोल रहा है, S was born immediately before P who was not born in an odd numbered year. बोल रहा है S was born immediately before P. कभी भी जस्ट पहले, इमीडिएट पहले अगर आपको लिखना है तो हम कैसे लिखते हैं, S was born immediate before, यानी साइड में ऐसे एरो देना है कि पी से इमीडिएट पहले एस बॉर्न हुआ है। आगे आपको बोल रहा है P who was not born in an odd number year, P जो कि ऑड नंबर के ईयर में बॉर्न नहीं हुआ, मतलब ये इवन ईयर पे बॉर्न हुआ है, तो यहां पर इवन ईयर लिख देते हैं। आगे आपको बोल रहा है one person born between P and R whose age is not above 60। बोल रहा है एक पर्सन है पी और आर के बीच में और आर की जो एज है वो 60 से ज्यादा नहीं है, मतलब कि आर जो है वो इन चार जगह में कहीं पर भी आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, क्योंकि 60 से ज्यादा उसकी एज नहीं है, ठीक है। अब बोल रहा है there is a difference of 8 year in the ages of W and V, V who was born after W. इसको ना ब्रेक करके पढ़ना चाहिए, कॉमा कभी भी लगा रहता है तो बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको ब्रेक करके पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। There is a difference of 8 year in the ages of W and V, पहले इतना पढ़ लो। तो डब्ल्यू और वी के बीच में कितने ईयर का डिफरेंस है, 8 साल का, तो यहां लिख लेते हैं W minus V, W minus V is equals to eight, ये आना चाहिए। इसमें मॉड लगा लीजिए क्योंकि डिफरेंस जो होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता। जो वैल्यू बड़ी होगी वी और डब्ल्यू में से, उसमें से छोटी वैल्यू को आप माइनस करोगे, ठीक है। तो ये हो गया इसका 8। अब देखिए आगे यहां पर, अब फिर से देखो कैसे पढ़ना है, मैंने क्या बताया था, there is a difference of 8 year in the ages of W and V, यहां तक पढ़ लिया। अब फिर वी से स्टार्ट करो, V who was born after W, इसमें कभी आपको दिक्कत नहीं आएगी कॉमा वाले में कि किसको पहले लेना है, ये डब्ल्यू के लिए बोला है, वी के लिए बोला है, कभी दिक्कत नहीं आएगी। कॉमा लिखा है, वी से पढ़ो, V who was born after W, तो वी जो है वो डब्ल्यू के बाद बॉर्न होता है, तो हम बोल सकते हैं यहां पर कि वी जो है वो डब्ल्यू के बाद है। ये देखो, ये डब्ल्यू इसके बाद नीचे की तरफ वी होगा, कितना नीचे होगा हमको नहीं पता, हम नहीं बता सकते, ठीक है, अभी वो बाद में देखेंगे। अब आगे देखिए बोल रहा है आपको Q is elder than T, Q जो है वो एल्डर है टी से, मतलब Q जो होगा, एल्डर का मतलब क्या होता है, बड़ा, तो बड़ा भाई एज देखो ये बड़ी ऊपर की तरफ दिख रही है, तो अगर Q जो है वो एल्डर है तो ऊपर की तरफ होगा किससे, T से। अब देखो but not elder than U, लेकिन ये U से एल्डर नहीं है, U से बड़ा नहीं है, मतलब U से छोटा होगा, तो U से छोटा होगा, इसको ऐसे लिख सकते हो, U से नीचे की तरफ होगा। अब बोल रहे more than two percent born between Q and T, Q और T के बीच में मोर देन टू परसेंट, इसको कैसे लिखते हैं, ये देखो Q और T इनके बीच में मोर देन टू, टू से ज्यादा, दो से ज्यादा, यानी प्लस टू, ऐसा लिखेंगे। तो दो से ज्यादा क्या होता है, तीन होता है, चार होता है, पांच होता है, छह होता है। तो जैसा कि मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था, पिछले सेट में बताया था कि कभी भी आपको ऐसा कोई कंडीशन दिखता है, मिनिमम पॉसिबिलिटी एक नाम सुना था आप लोगों ने, तो ऐसा कभी भी कुछ भी दिखेगा ना कि Q और T के बीच में दो से ज्यादा होता है, तो आपको सबसे पहली प्रायोरिटी कौन सी लेनी है, तीन, क्योंकि दो से ज्यादा सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी होती है, तीन होती है। तीन गलत हो जाएगा तो फिर चार लेना है, वो गलत हो जाएगा तो फिर पांच लेना है, तो एक एक फ्लो में चेक करना है आपको। ऐसा नहीं कि Q और T के बीच में दो से ज्यादा है, पांच लेके देख लेते हैं, चार लेके देख, ऐसे रैंडमली नहीं लेना है, एक लाइन से चेक करते जाना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर इसको हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, पहले तो थोड़ा सा कंडीशंस को देखिए अच्छे से, और यहां पर हमको एक W और V वाली एक कंडीशन दिख रही है जिसको हम कर सकते हैं। W और V वाली से स्टार्ट कर सकते हैं, P से भी स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि इवन ईयर यहां पर बहुत कम है, ठीक है। हम इससे स्टार्ट करते हैं दोस्तों, P और S से। P आपको पता है इवन ईयर में है, इवन ईयर देखो एक ये वाला दिख रहा है, मतलब P यहां पर ले सकते हो आप। उसके बाद ये ऑड है, ये ऑड है, ये ऑड है, ये वाला इवन ईयर है, तो P को आप यहां पर ये देखो इस वाले इवन ईयर पे ले सकते हो। और देखो उसके बाद फिर पूरे ऑड है, तो बस P के लिए यही दो जगह दिख रही है, ठीक। S जो था वो इससे जस्ट ऊपर था, तो S जो था वो इससे जस्ट ऊपर, मतलब कि यहां पर ऐसे आ जाएगा, ये कंडीशन हमारी हो गई, ठीक है। इसके बाद देखिए P से एक छोड़कर R रखना है, P से एक छोड़कर R को यहां पर रख देंगे, ठीक है। अब देखो आपको पता था R जो है वो यहां पर आना चाहिए था, इन चार में से किसी एक पर R दिख रहा है, मतलब सही है ये कंडीशन भी। P से एक छोड़कर R को आप ऊपर नहीं रख सकते, क्यों? क्योंकि R की एज जो बोला था आपको वो बोला था साठ से ऊपर नहीं है, तो मतलब ऊपर की तरफ R नहीं हो सकता, तो P से एक छोड़कर R को नीचे ले लो, ये कंडीशन भी हो गई हमारी, ठीक है। अब देखिए दोस्तों और कौन सी कंडीशन दिख रही है हमारे पास, W और V वाली दिख रही है, इसको पहले चेक करते हैं। W के नीचे V रखना है, आठ साल का डिफरेंस होना चाहिए, देखो आठ साल का डिफरेंस। अगर मैं 73 पे रखता हूं तो 73 से आठ साल क्या होते हैं, 73 से आठ साल क्या होते हैं, 65 ये पॉसिबल है, एक तो ये पॉसिबिलिटी बन गई, मैं यहाँ पर ऐसे बना लेता हूँ कि ये दो की पॉसिबिलिटी एक बन रही है कि 73 और 65 आठ साल का गैप आ रहा है। 69 से 8 साल का गैप क्या होता है? 69 से 8 कम करोगे 61 होता है। 61 तो कहीं दिख ही नहीं रहा, मतलब यहाँ तो आप रख ही नहीं सकते, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। 65 से देखते हैं, 65 से अगर आप 8 साल कम करते हो तो क्या होता है? 57 होता है। तो ये देखो एक पॉसिबिलिटी ये वाली बन रही है ऐसा, ठीक है। और देखते हैं 62 से 8 साल क्या होता है? अगर मैं 62 से 8 साल कम करूँ तो मुझे कितना दिखेगा? 54 दिखेगा। 54 तो यहाँ पर दिख ही नहीं रहा है, पॉसिबल ही नहीं है। और देखते हैं 57, अगर 57 से मैं 8 साल कम करूँ तो 49 होता है। तो ये देखो 57 49, ये वाली भी एक पॉसिबिलिटी बन रही है ऐसा। अब ध्यान से देखिए इधर वाली लाइन पे, ठीक है, W और V को रखना है। W को अगर यहाँ रख दोगे तो इस जगह पे V नहीं आ पाएगा, मतलब ये वाली पॉसिबिलिटी गई। अभी हम सिर्फ ये सेकंड केस को चेक कर रहे हैं, ठीक है ना, ये पहला केस है, ये सेकंड केस है। तो W को अगर यहाँ रखते हो तो यहाँ पर V नहीं आ पाएगा, गलत हो गया। W को आप यहाँ पर रख ही नहीं सकते, मतलब ये वाला भी केस गलत हो गया। तो एक ही केस बच रहा है ये वाला, तो W को यहाँ रखो, V को यहाँ रखो, हो गया। अब ये कंडीशन दिख रही थी टी क्यू यू, टी के ऊपर क्यू के ऊपर यू, हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व। क्यू और टी के बीच में दो से ज्यादा लोग दिख रहे हैं, देखो टी और क्यू के बीच में दो से ज्यादा लोग दिख रहे हैं, कंडीशन सही है, एक बार चेक करते हैं सही है कि नहीं। U Q S P W R V T, U Q S P W R V T, बिल्कुल सही। अब काफी लोग बोलेंगे सर आपने इधर वाला क्यों नहीं चेक किया, आपने इधर वाला क्यों नहीं चेक किया, आपने उधर वाला क्यों चेक किया। आपके पास टोटल तीन पॉसिबिलिटी थी पेयर्स की, ठीक है, उसमें से दो उसमें गलत हो रही है, सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी आपको चेक करनी है, तो वो मिनिमम हुई ना, एक सबसे मिनिमम होता है, इसी को बोलते हैं मिनिमम पॉसिबिलिटी। जहाँ आप सारी पॉसिबिलिटीज को रिमूव कर देते हो, एलिमिनेट कर देते हो, इसको हम बोलते हैं मिनिमम पॉसिबिलिटी। तो इधर वाले को आप बाद में चेक करते, अगर ये गलत हो जाता तब इसको चेक करते, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि इसको नहीं करते, लेकिन तब करते जब ये गलत हो जाता। क्योंकि अब देखो ये वाले में अगर हम बात करें तो इस वाले में ना ये वाला पेयर तो चलो ठीक है गलत हो रहा है क्योंकि यहाँ ऐसा आया हुआ है, बट डब्ल्यू और वी को आप यहाँ पर भी ले सकते थे, डब्ल्यू और वी को यहाँ भी ले सकते थे, तो दो पॉसिबिलिटी बनती, ज्यादा मेहनत लगती। तो पहले उसको चेक कर लो, सही होना होगा तो हो जाएगा, गलत होना होगा तो जल्दी गलत हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये मिनिमम पॉसिबिलिटी आप लोग धीरे धीरे करके इस सीरीज को पूरी देखेंगे तो आप बहुत अच्छे से सीख जाएंगे। रिकमेंड करिए दोस्तों आप अपने फ्रेंड्स को, ताकि वो भी puzzle सीख सकें अच्छे से और एग्जाम में नाम रोशन कर सकें मेरा और अपना भी, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट, मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, बने रहिएगा। Banker's Hub को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया तो, और Unacademy पर मुझे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। Unacademy पर ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, बैंकिंग कैटेगरी में सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और उसको बरकरार रखना है तो प्लीज़ अगर आप, आप में से कोई नया स्टूडेंट है तो ज़रूर आप ankush lamba सर्च कीजिएगा। ये सर्च करके दोस्तों फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। फॉलो करने से क्या होगा, जितने भी मेरी फ्री क्लासेस वगैरह होती रहती हैं वो सबके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। All the best, you can and you will, अगर आप चाहें तो।